Welcome back friends. Friends, मैं आज लेकर आया हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टेड वीडियो जिसमें मैं बताने जा रहा हूँ कंजक्शन As soon as. इसका हिंदी मीनिंग होता है जैसे ही या ज्यों ही। As soon as की जगह पर आप The moment का भी यूज़ कर सकते हैं। इन दोनों का मीनिंग सेम है हिंदी में, लेकिन कभी-कभार ऐसा भी हो जाता है कि इनको अलग-अलग सेंस में भी अलग-अलग तरीके के सेंटेंस में यूज़ किया जाता है, यानी कि अलग-अलग कंडीशन में इनको डिफरेंट डिफरेंट तरीके से भी यूज़ किया जाता है और इनका सेंस भी अलग हो सकता है। लेकिन यहाँ पर जो मैं सेंटेंस आपको बताने जा रहा हूँ, इनमें इन दोनों को सेम तरीके से और सेम सेंस में यूज़ किया जा सकता है। बढ़ते हैं आगे और समझते हैं As soon as और The moment को। इस कंजक्शन का यूज़ ग्रामर और स्पोकन के लिए मोस्टली यूज़ किया जाता है। इसका यूज़ इमीडिएट एक्शन के लिए यूज़ किया जाता है। इमीडिएट एक्शन यानी कि तुरंत कुछ होने वाला है, उसके पहले इसका यूज़ किया जाता है। जैसे कोई भी काम अचानक से होने वाला है या कुछ हो गया है या फिर अचानक से स्टार्ट हो रहा है, उससे पहले इस कंजक्शन का यूज़ किया जाता है। जैसे, जैसे ही उसने सांप देखा वो भाग गई। जैसे ही उसने सांप देखा वो भाग गई। As soon as she saw snake she ran away. As soon as she saw snake she ran away. इस कंजक्शन का यूज़ कोई भी काम होने वाला है, जस्ट होने वाला है, उससे पहले हम इस कंजक्शन को यूज़ करते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस, वह शादी कर लेगा जैसी उसे नौकरी मिलेगी। फर्स्ट सेंटेंस में इस कंजक्शन को पहले यूज़ किया गया है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि इसका फर्स्ट में यूज़ किया जाए या फिर मिडल में यूज़ किया जाए, इसको इमीडिएट एक्शन के पहले यूज़ किया जाता है। जैसे इस फर्स्ट सेंटेंस में दिया गया है वह शादी कर लेगा, he will marry. यहाँ पर कोई भी इमीडिएट एक्शन नहीं है, यानी कि तुरंत कोई भी काम ऐसा नहीं बताया जा रहा है कि ये काम ऐसा हो जाएगा या फिर इस काम के तुरंत बाद ये काम हो जाएगा, बल्कि यहाँ पर नॉर्मली बोला जा रहा है कि he will marry, कब कर लेगा, जैसे ही उसे नौकरी मिलेगी। ये इमीडिएट एक्शन है, इसलिए इसके पहले As soon as का यूज़ किया जाएगा। As soon as he gets a job, इस सेंटेंस को पहले भी बोला जा सकता था, जैसे जैसे ही उसे नौकरी मिलेगी वह शादी कर लेगा। As soon as he gets a job he will marry.
यहाँ पर एक बात को विशेष तौर पर ध्यान देना है कि फर्स्ट सेंटेंस जिसमें As soon as का यूज़ किया जाएगा, यदि उसका सेंस विल का आ रहा हो, यानी कि वो सेंटेंस विल का सेंस दे रहा हो, गा गी गे, लगे कि ये फ्यूचर टेंस में बनेगा, लेकिन उसको हम फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के साथ नहीं बनाएंगे, फ्यूचर टेंस में नहीं बनाएंगे, बल्कि उसको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के रूल्स के साथ बनाया जाएगा। नेक्स्ट सेंटेंस, जैसे ही मैंने अपनी पुरानी गर्लफ्रेंड को देखा वह मुस्कुराने लगी। As soon as I saw my old girlfriend she started to smile. जैसे ही चोर ने पुलिस को देखा वह भाग गया। As soon as the thief saw the police he ran away. As soon as the thief saw the police he ran away. जैसे ही मैंने सनी को देखा, as soon as I saw Sunny. Next sentence, जैसे ही मैं आया वह चला गया। As soon as I came he left. इसी सेंटेंस को The moment के साथ भी बना सकते हैं, जैसे the moment I came he left. घर आ जाना जैसे ही पापा चले जाएं। Came home the moment dad goes, या फिर came home as soon as dad goes. जितनी जल्दी हो सके निकल लो। जब कोई काम हम करते हैं और हमें बोलना होता है कि जितने भी जल्दी हो यहाँ से निकल लो या यहाँ से चले जाओ। Leave as soon as possible. जैसे ही उसे पता चला कि मेरी शादी हो गई वो रोने लगी। As soon as या फिर The moment, दोनों का सेम तरीके से यूज़ किया जाता है। As soon as की जगह पर आप The moment का भी यूज़ कर सकते हैं। As soon as oblique the moment she knew that I have got married she started weeping. Friends, ये था आज का वीडियो और मैं आशा करता हूँ कि ये कंजक्शन आपको ज़रूर पसंद आया होगा और बेहतर तरीके से समझ में भी आ गया होगा। यदि आप इस चैनल पर न्यू हैं और आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी ज़रूर पुश करें। कमेंट में ज़रूर लिखें कि वीडियो आपको कैसा लगा। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए all the best, take care, bye.